हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले C B F S T ten league की जो मैच है D D star strugglers versus Syed Agha C C के, यानी D C S versus S A C की बीच की जो मैच है उसकी तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर क्लिक करेंगे और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, आपको नीचे टीम जो क्रिएटर ऑप्शन दिखता है क्रिएटर टीम का, उस पर क्लिक करनी होगी, या फिर माई टीम पर जाके भी आपको वहाँ पे भी क्रिएटर टीम का ऑप्शन मिल जाता है, उस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। और अगर आपको मल्टीपल टीम बनानी है तो ये ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। इसी वजह से मैंने यहाँ पर माई टीम पर जाऊँगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं एक एक, मुझे एक एक करके आपको एडिट करके दिखाना है किस किस को क्यों लिया है मैंने और क्या रीज़न है। तो और साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन भी किसे बनाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिए दोस्तों। साथ ही साथ दोनों टीमों का पहला मैच है दोस्तों, तो थोड़ा रिस्की है, तो थोड़ा सोच समझ कर अपनी अर्निंग लगाइएगा। तो चलो दोस्तों, अगर आपने, आप जब वीडियो में खो जाए इससे पहले आपको बता दूं कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लीजिए, ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो चलिए दोस्तों, पिछले वीडियो में जाके देख सकते हैं कि मेरे वीडियो प्रेडिक्शन अच्छे जा रहे हैं। कम से कम आठ, सात आठ प्लेयर तो मेरे ड्रीम टीम में रहते ही दोस्तों, और काफ़ी करीब पहुंच जा रहे हैं हम ड्रीम लीग, ड्रीम इलेवन के ग्रैंड लीग जीतने के। माई टीम पर क्लिक कर लूँगा और पहली टीम को एडिट करूँगा। यहाँ पे फिर से बता दूँ, पहला ही मैच है दोनों का। पहली टीम में मैंने ए खान के साथ जाऊंगा एज अ विकेट कीपर, बाकी किसी और को फिलहाल तो नहीं लूँगा। बैटिंग पर चलते तो यहाँ पे मैं पहली टीम में पांच बल्लेबाजों के साथ जाने वाला हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे इसाक खेल को ऑफकोर्स लेना ही है आपको, हर टीम में लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। उसके बाद एन मुसली मयर को, मुस्लिम मयर को उस टीम में लूँगा, एस अमीन को इस टीम में लूँगा, डी पराशर को भी लेना है आपको, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, और पी मेहरा को भी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये तीन चार प्लेयर है जो काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। हाँ, यहाँ पे जैनुल्लाह को मैं अभी इस टीम में नहीं ले पाया, लेकिन अगली दो टीमें हैं वहाँ पे मैं कहीं ना कहीं आपको उनको लेके दिखाऊंगा। तो पांच बल्लेबाज और एक कीपर हो चुका है। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते हैं तो दो ऑप्शन मुझे ऑलराउंडर के हैं। आर पानोली को भी आपको हर टीम में लेना है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी बढ़िया प्लेयर है ये भी और अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। इसके बाद डब्लू इशाक को भी मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूंगा। यहाँ पे फिर से कहूँ एन खान और ए फर्नांडिस अभी मुझे नहीं, मैं नहीं ले पाऊँगा, क्योंकि दो ही ऑलराउंडर मैं यहाँ पर ले सकता हूँ, क्योंकि मैं पांच बल्लेबाज ले चुका हूँ। गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे यू रहमान को लूँगा, ए शेट्टी को लूँगा और यहाँ पे एस सतीश को भी आपको लेना है, एक टीम में कम से कम ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, टीम तो हमारी बन चुकी है, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ आर पानोली को। जी हाँ दोस्तों, इनको कैप्टन और पी मेहरा को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। एक का बराबर है दोस्तों, मतलब लोगों ने इनको देख सकते हैं, उनतीस परसेंट लोगों ने इनको कैप्टन बनाया, लेकिन पी मेहरा को काफ़ी कम लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया, तो ये थोड़ा रिस्की ज़रूर है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो आप देखेंगे कीपिंग में मेरे पास ए खान है, इसके बाद डी पराशर है, पी मेहरा है, एस अमीन को मैंने लिया है एज अ, और इसाक खेल और एम एन मुसेलिरिया मुसेल मुसिली मयर को मैं इस टीम में ले रहा हूँ। बैटिंग के हो गई, बैटिंग हो गई दोस्तों। अब इसके बाद अब मेरे पास डब्लू इशक को लूँगा और आर पानोली को लूँगा। आर पानोली भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों, अगर आप चाहे तो हर टीम में इनको ट्राई कर सकते हैं। एस सतीश, यू रहमान और ए शेट्टी, इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज है मेरे पास। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम लग रही है जिसमें आपको मुझे नहीं लगता कुछ परेशानी दिख रही है। ऑफकोर्स आपको इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है, दोनों के लिए काफ़ी बढ़िया टीम रहेगी। आप इस टीम से ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं, आप इस टीम से स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं, या फिर आपको ग्रैंड लीग में तो अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स होने ही वाली है। तो कुल मिला के टीम तो अच्छी है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें, आर पानोली को उनतीस परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया, तो आप इनको कैप्टन तो बना ही लेंगे। लेकिन आपको प्रॉब्लम आएगा कि आप सोचेंगे कि पी मेहरा पी मेहरा को मैं क्यों वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि एक ही परसेंट लोगों ने इनको क्या वाइस कैप्टन बनाया। लेकिन दोस्तों प्लेयर अच्छे हैं, अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए मैं इनको वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। तो अगर आप चाहे तो बना सकते हैं, अगर आप चाहे तो किसी और को भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ज़्यादा बेटर यही रहेंगे। अगर बात करें तो फिर से कहूँ, इस टीम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि पहला ही मैच है तो प्लेइंग इलेवन तो आ, हम जो एक्सपेक्ट करें, जो सर्च करते हैं हम उसी के आधार पर रहते हैं, तो यहाँ पे प्लेइंग इलेवन अलग हो सकती है। अब तो इसके लिए टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैं बता दूंगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई। यहाँ पे थोड़ी अलग टीम बनाई है। एक खान को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है, एक खालिद को मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। अगर बात करें बैटिंग में, ऐसा खेल को मैंने पहले ही बताया था, हर टीम में रखने की कोशिश करूँगा। डी पराशर और पी मेहरा, इस तरह से तीन ही बैट्समैन मैं इस टीम में लेने वाला हूँ। अगर बात करें तो ऑलराउंडर में मेरे पास इस बार ज़्यादा ऑप्शन रहने वाले, आर पानोली मैं हर टीम में लेने वाला हूँ, एन खान को लूँगा, डब्लू इशाक को लूँगा और ए फर्नांडिस को भी यहाँ पे मैं ज़रूर लूँगा। इसके अलावा आप अगर देखेंगे तो ज़्यादा कुछ ऑप्शन आपके पास है नहीं। जो चार बेस्ट ऑलराउंडर्स है उन चारों को मैं इस टीम में ले चुका हूँ। गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे ए शेट्टी को मैं इस टीम में लूँगा, यू रहमान को मैंने इस टीम में ड्रॉप कर दिया है। उसके बाद जे एस जयशंकर को मैं इस टीम में लूँगा और एस अब्दुल्ला को भी इस टीम में शामिल कर लूँगा। तो यहाँ पे भी कुछ चेंजेस मैंने कर लिए। तो कुल मिला के टीम फिर से अच्छी बनी ही चुकी है फिर भी, लेकिन फिर से नेक्स्ट पर और क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसाक खेल, जी हाँ दोस्तों आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं। एज अ कैप्टन या वाइस कैप्टन इनको चूज़ कर सकते हैं। मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, ए फर्नांडिस को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों। इनको भी काफ़ी मतलब कम ज़्यादा तो नहीं, लेकिन ठीक ठाक लोगों ने वाइस कैप्टन या कैप्टन बनाया, तो आप ज़रूर बना सकते हैं। फिर से टीम प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों।
खालिद को मैंने लिया as wicket keeper, D Parashar, P Mehra, Ishaq Khel. तो इस तरह तीन अच्छे खासे बैट्समैन है। ऑलराउंडर में यहाँ पर भरमार है दोस्तों, चार जितने में मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर ले सकता था चार, उन सबको मैंने यहाँ पर ले लिया। W Ishaq, R Panoli, A Fernandes और एन खान, चारों को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ दोस्तों। चारों को आप इस लेंगे तो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो यहाँ पे ए शेट्टी है, जयशंकर को लिया है, उसके बाद ए अब एस अब्दुल्ला को भी लिया है। तो कुल मिला के टीम तो अच्छी है दोस्तों, और ऐसा भी नहीं कि रिस्की है, लेकिन फिर भी आप अगर मुझे लगता है कि आपको सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी चाहिए, स्मॉल लीग के लिए ना ही करें तो बेटर है। थोड़ी अलग है लेकिन फ़ायदेमंद साबित होगी, आपको ग्रैंड लीग जिता भी सकती है या फिर अच्छे खासी अर्निंग भी करा सकती है। तो इसीलिए मुझे लगता है ग्रैंड लीग के लिए हंड्रेड परसेंट यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की भी बात कर ले तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इस टीम का इसाक खेल को कैप्टन बना, इनको कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन ए फर्नांडिस को अगर देखेंगे तो तीन परसेंट लोगों ने कैप्टन और तीन परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टन बना, तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। इनफैक्ट मैं तो कहूँगा दोस्तों अगर आप तीन से ज़्यादा टीमें लगाते हैं तो कहीं ना कहीं इनको कैप्टन ज़रूर बना लीजिएगा। ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, बल्लेबाजी भी बैटिंग और बॉलिंग भी अच्छी कर सकते हैं। तो दो ऑप्शन रहते हैं, दोनों में आपको पॉइंट अगर ज़्यादा मिल जाते हैं तो काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। कुल मिला के इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और तीसरी और आखिरी टीम में आपको दिखा देता हूँ मैंने किस तरह से बनाई है। तीसरी टीम की बात करें तो फिर से ए खान को ले लूँगा। आप चाहे तो यहाँ पे एक और ऑप्शन है एस सेठी, ये भी अच्छे खासे प्लेयर है, तो आप इनको ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। लेकिन मुझे थोड़ा डाउट है कि ये प्लेइंग इलेवन में रहेंगे या नहीं रहेंगे। हाँ, ये खालिद या सेठी इनमें से आपको एक को चूज़ करना है, तो मैं अभी एक खान को चूज़ करूँगा क्योंकि ऑलरेडी खालिद को मैं एक टीम में ले चुका हूँ। बैटिंग की बात करें तो इसाक खेल है, अब एन मुस्लिया मयर को लिया है, मुस्लिम मयर को ले रहा हूँ। यहाँ पे मैं पी डी पराशर और पी मेहरा दोनों के साथ ज़रूर जा रहा हूँ दोस्तों, लेकिन इन दोनों में से एक को आपको ड्रॉप करना है। जी हाँ दोस्तों, मैं अभी बोल दूँ, बता दूँ आपको, मैं अभी फ़िलहाल डी पराशर को ड्रॉप करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जैनुल्लाह को आपको ज़रूर लेना है। जैनुल्लाह को इसीलिए दोस्तों मैंने दो टीमों में अभी तक एक भी टीम में इनको नहीं लिया है, तो यहाँ पे मैं उनको ज़रूर ले लूँगा। मैं पहले बनाना चाहता था डी पराशर और पी मेहरा दोनों को, लेकिन मुझे जैनुल्लाह को लेना है दोस्तों, तो इसीलिए मैं ये एक चेंज आपको लाइव करा के दिखा रहा हूँ। ऑलराउंडर पर चलते तो यहाँ पे आर पानोली तो मैंने ऑफकोर्स आपको पहले ही बताया रहेंगे ही मेरे, रहेंगे ही मेरे हर टीम में। ए फर्नांडिस को इस टीम में ले रहा हूँ दोस्तों, तो दो ही ऑलराउंडर हम लेने वाले, क्योंकि मुझे गेंदबाजी में भी चार ऑप्शन चाहिए थे। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे यू रहमान है, ए शेट्टी है, एन उल्ला यूबी को भी इस टीम में मैं ज़रूर ले लूँगा, अभी तक एक भी टीम में मैंने नहीं लिया, और एस जयशंकर को भी मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। अब बात करते हैं तो एस अब्दुल्ला को ऑलरेडी मैं लास्ट टीम में ले चुका हूँ, तो अगर आप लेना चाहें तो उनको भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है चार ज़्यादा बेटर रहेंगे।
आपको जिता सकते हैं। इसीलिए फिर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, इसके अलावा ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं है। अब फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करना है हमको और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अ, अभी तक मुसलियार को एक भी टीम में कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बना पाया था, जिनको थर्टी परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया है और साथ ही साथ करीब करीब साढ़े पंद्रह परसेंट लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया है। तो इसीलिए इनको मैं इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ। और अगर मैं इस टीम में वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ जैनुल्लाह को, जी हाँ दोस्तों, जिनको हमने चेंज कर लिया है, जैनुल्लाह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। देख सकते हैं सोलह परसेंट से ज़्यादा लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया, तो आप इनको भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अगर आप किसी और को बनाना चाहें, जैसे फर्नांडिस को भी बनाना चाहें तो भी आप बना सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा बेटर ऑप्शन है मेरे लिए। अब बात करते हैं फिर से प्रीव्यू की, तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी जब अलग टीम बनी है, हटके टीम बनी है। जैसे कि ए खान को मैंने एज विकेट कीपर लिया है। बात करें तो पी मेहरा, जैनुल्लाह, इसाक खेल, मुसलियार, इस तरह से चार बल्लेबाज है। अब पान, आर पानोली और फर्नांडिस, इस तरह से दो ऑलराउंडर है। फिर से गेंदबाजी में चार गेंदबाज है, U Rahman, A Shetty, J S Jaishankar और एन उल्ला। तो इस तरह से काफ़ी ज़बरदस्त टीम है और थोड़ी ज़्यादा हटके टीम बनी है। तो ये टीम ऑफकोर्स आपको ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी सूटेबल रहेगी। ग्रैंड लीग लगानी ही लगानी है। स्मॉल लीग के लिए आप अपने अनुसार यूज़ करेंगे तो कर सकते हैं, नहीं करना है तो ना करें, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन मुझे थोड़ा रिस्की फिर से लग रही है, जो कि ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बेहतर रहेगी। स्मॉल लीग के लिए थोड़ा अलग रहेगी, क्योंकि ग्रैंड लीग में दोस्तों देखिए, अगर आपकी टीम अच्छी पड़ जाती है तो आप ग्रैंड लीग तो जीत ही सकते हैं, लेकिन थोड़ी अच्छी भी नहीं पड़ती तो आपके पैसे वापस आने के चांसेस तो कम से कम रहते ही रहते हैं। साथ ही साथ अगर आप स्मॉल लीग लगाते हैं तो इसमें आपके पैसे या तो आपको अच्छी अर्निंग होनी है या तो आपके पैसे जाने हैं। तो इसीलिए यहाँ पर मैं स्मॉल लीग के लिए रिस्की टीमें नहीं बताता हूँ, ग्रैंड लीग के लिए रिस्की टीमें भी बता सकता हूँ, क्योंकि मुझे पता है मेरी टीमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही। तीन टीमों में से एक या दो टीम मेरे अच्छा परफॉर्मेंस कर ही लेती है दोस्तों, और अच्छी खासी अर्निंग तो करा के ही दे देती है। तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह से मैंने टीम बनाई है। तो इसीलिए फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो बेटर रहेगा। मुसलियार को अभी तक एक भी टीम में कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, इनको कैप्टन बना लूँगा। और जैनुल्लाह को मैंने इसी टीम में लिया है तो इनको वाइस कैप्टन भी बना लूँगा। तो दोनों के दोनों बेस्ट है, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा रख सकते हैं, तो आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो इसीलिए इनको दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के टीम तो अच्छी खासी बनी है, इसे भी क्लोज कर लेते और सेव कर लेते। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए और या फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। एक दो चेंजेस करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं। तो आई होप आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। अगर आपने चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए, ताकि ऐसे ही वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक ऑलरेडी बता चुका हूँ, क्योंकि ज़्यादा रिस्क है दोस्तों, दोनों टीमों का पहला मैच है तो का, काफ़ी चेंजेस रहने के चांसेस है, तो थोड़ा रिस्की है, इसीलिए बार बार बता रहा हूँ कि टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको बता सकूँ कि मैं किसे ड्रॉप किया है और उसके जगह पे आप किसको ले सकते हैं। तो इसलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद और गुड बाय।